पहले ये समझ लेते हैं कि ये ESOPs चाहिए क्यों होते हैं, क्यों इशू करने हैं। देखो, एम्प्लॉई के लिए एक बहुत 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 बड़ा इंसेंटिव है जब हम उनको ओनरशिप राइट देते हैं। That is the number one reason. मैंने अभी जो स्टोरी बताई उससे आपको एकदम क्लियर हो गया होगा कि क्यों वो ज्यादा बेटर company की performance के लिए वर्क करते हैं। अगर आप उनके साथ प्रॉफिट शेयर करते हो, वर्क नहीं करेगा। अगर आप उनको इंसेंटिव देते हो, वर्क नहीं करेगा। ये प्रॉफिट शेयर करना, इंसेंटिव देना वर्क नहीं करता। ऑन टाइम एवरी टाइम उनको आप सैलरी दो, राइट डिजर्व सैलरी दो, उसके साथ में आपने ESOP इशू कर दिए ना, वही चीज बहुत पावरफुल तरीके से इंसेंटिवाइज काम करती है, क्योंकि यहाँ पर ओवरऑल गेम ही वैल्यूएशन की आ गई है। अब सभी लाइक माइंडेड तरीके से company के अंदर काम कर रहे हैं, एनर्जी सिंक्रोनाइज हो गई है। दूसरा, आप अट्रैक्ट करना चाहते हो ना टैलेंट को, मार्केट में जो टैलेंट है। अब एक company के अंदर कोई बहुत कॉर्पोरेट के अंदर कोई काम कर रहा था, गुड़गांव में साइबर हब के अंदर एक बहुत बड़ी company है, उस बहुत बड़ी company में जीएम के लेवल के ऊपर कोई काम कर रहा था। अब आपने अपना बिजनेस शुरू किया हुआ है, चला रहे हो, स्टार्टअप है आपका, आप कहते हो कि वो मल्टीनेशनल company का जनरल मैनेजर आपकी company के अंदर आ जाए और तो बारे न्यारे हो जाएंगे, उसका एक्सपीरियंस और आपके आइडिया कमाल कर देंगे। लेकिन वो नहीं आने वाले, वो नहीं आने वाले, क्योंकि उतनी सैलरी हमारा बिजनेस अफोर्ड ही नहीं कर सकता। अब उस टैलेंट को अट्रैक्ट करने के लिए क्या चीज काम करेगी? ESOPs काम करेंगे। आप अपनी company के अंदर उनको ओनरशिप राइट दे रहे हैं, या जो आपके एग्जिस्टिंग employees हैं वो लॉन्ग टर्म तक आप उनको स्टे करवाना चाहते हो तो क्या काम करेगा? तो उस केस के अंदर ESOPs काम करेंगे। तीसरा कारण क्या है? टैक्स की तो काफी अच्छी खासी एडवांटेजेस हो जाती हैं company को भी और एम्प्लॉय को भी। company को क्या एडवांटेज हो गई? company को एडवांटेज ये हो गई कि जब आप कंट्रीब्यूट करते हो ना ESOPs के अंदर तो वो डिडक्टिबल है आपके लिए, यानी कि उसके ऊपर टैक्स के बेनिफिट है। इसका मैं एक अलग से कोई चैप्टर कर दूंगा, 1 to 1 cover कर दूंगा, इसमें अभी मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता। अभी आप ओवरऑल समझो कि इसके अंदर टैक्स एडवांटेज होते हैं। एम्प्लॉय को भी देखो तब तक टैक्स नहीं लगेगा जब तक कि वो फर्दर आगे सेल नहीं कर देता, यानी company उसको एलोकेट कर रही है, उसको ना डिस्काउंटेड प्राइस के ऊपर एलोकेट किए जाते हैं शेयर। मान लीजिए company की वैल्यूएशन 100 करोड़ की है और शेयर का प्राइस 32 रुपए का है, तो employees को 32 रुपए का शेयर आप 10 रुपए में भी दे सकते हो, 32 रुपए का शेयर 5 रुपए भी दे सकते हो, यानी कि डिस्काउंटेड प्राइस के ऊपर आप उसको शेयर एलोकेट करते हो नॉमिनल प्राइस के ऊपर। और जब 3 साल के बाद वेस्टिंग पीरियड के बाद वो सेल करते हैं तो टैक्स की कैलकुलेशन तब होनी है, अभी कोई टैक्स नहीं आ रहा उसके हाथ के अंदर। और लिक्विडिटी पूरी बनी रहती है। क्या होता है कि कई बार आप प्राइवेट लिमिटेड company रन कर रहे हो और आप किसी बाहर के पर्सन को तो सेल कर ही नहीं सकते, तो अब आपने क्या सोचा कि चलो ठीक है एक ट्रस्ट बना देते हैं, उस ट्रस्ट के अंदर फंड को ट्रांसफर करते हैं, वो ट्रस्ट आपके यानी कि ओनर के शेयर खरीद लेगी। तो एक तरीके से ये तरीका होता है मनी को एक्सट्रैक्ट करने का। बहुत बड़ा अमाउंट नहीं बाहर आता, जितना भी आप 1%, 2%, 5% करना चाहते हो, वैल्यूएशन के हिसाब से कैलकुलेशन होगी, बट वो मनी एग्जिट हो जाती है बाय बैक ऑफ शेयर के द्वारा, जो कि ट्रस्ट बाय करती है। ये दो टेक्निकल पॉइंट है, जब आप एक्चुअली करोगे ना तब आपको एक्सप्लेन करूंगा, I don't want to confuse you. तो यहाँ पर succession planning, company ना चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी, हमेशा हमेशा चलती रहेगी, क्योंकि company के अगर ओनर रिटायर भी हो जाते हैं, क्योंकि आपने ESOPs का एक ऐसा सिस्टम बना रखा है कि चाहे आपके बच्चे उस बिजनेस के अंदर आना चाहते हैं या नहीं आना चाहते हैं, आपने ट्रस्ट इस तरह से लिख दी, succession planning इस तरीके से कर दी, बड़ा ही स्मूथ ट्रांजिशन हो जाता है company का। रीपर्चेज शेयर कर सकते हैं और ओनर डिपार्ट कर जाएंगे और employees को ही आप शेयर इशू कर देंगे। एक company है लैंडमार्क फॉरेन टेक्नोलॉजीज company है, तो वहां पर भी इसी तरीके से हुआ था। ओनर पहले रन किया करते थे, उसके बाद तो सारी की सारी company को ही एम्प्लॉय रन कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो ये भी ऑप्शन को एक्सरसाइज कर सकते हैं, succession planning, यानी कि company हमेशा हमेशा चलती रहेगी। आप कह रहे हो कि जगमोहन